किसान भाइयों नमस्कार, वेटनरी के स्टूडेंट्स और जो भी मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जुड़ा हुआ है तो सभी को मैं नमस्कार करता हूं। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपके लिए एक शानदार और इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आया हूं। आज हम बात करने वाले हैं सीमन टैंक के बारे में। दोस्तों क्रायोकैन का तो आपने नाम सुना ही होगा, जिसमें हम बुल का जो सीमन कलेक्ट करते हैं उसको हम रख सकते हैं। और दोस्तों काफ़ी दिनों तक इसमें जो है, काफ़ी सालों तक जो है इसमें जो सीमन होता है स्ट्रॉ में सेफ रहता है। और दोस्तों आज मैं पूरा आपको बताऊंगा कि कैसे इसको खोलते हैं, कैसे इसका यूज़ होता है। तो बने रहिए आप हमारी इस वीडियो के साथ। अगर का आप कोई वेटनरी के स्टूडेंट हैं, कोई फार्मर हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये लिक्विड नाइट्रोजन सीमन टैंक है, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसमें 35 लीटर तक लिक्विड नाइट्रोजन आ जाती है। दोस्तों द्रव नाइट्रोजन बहुत ठंडा होता है और जिसका तापमान माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। किसान भाइयों, आप जब भी सीमन टैंक परचेज़ करें तो आप उसे सूखे या किसी लकड़ी पर ज़रूर रखें। और दोस्तों इसका जो ऊपरी भाग होता है काफ़ी नाजुक होता है। जब भी आप इसे किसी दूसरे स्थान पर ले जाएं तो काफ़ी सावधानी आपको बरतनी होगी। और दोस्तों इसे आपको लुढ़कने से और टेढ़ा करने से बचाना होगा। और किसान भाइयों, इस द्रव पदार्थ का स्तर नापने के लिए एक छड़ी का प्रयोग किया जाता है। किसान भाइयों, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि इसे आप दीवार के नज़दीक न रख रखें और एल एन को स्थानांतरित करते समय उसे गिरने या फैलने से बचाने के लिए आप किसी फनल या कीप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों लिक्विड नाइट्रोजन minus one ninety six degree centigrade होती है, तो अगर यह आपके किसी अंग पर गिर जाए तो आपका अंग या आपका शरीर जल सकता है। दोस्तों ये इस कंटेनर का ऊपरी हिस्सा है, ये इसका ढक्कन है जिसे हम खोलते हैं। और इसके नीचे आप देख सकते हैं कि आप जैसा कि छोटा-छोटा आप देख सकते हैं ये लिक्विड नाइट्रोजन है। और दोस्तों जैसा कि इसमें अंदर जैसे कि ये बाहर निकाल रहे हैं तो इसमें अंदर जो है स्ट्रॉ रखते हैं जिसमें सीमन होता है। और दोस्तों जब तक आपके इस टैंक में लिक्विड नाइट्रोजन है तब तक आपका सीमन सेफ है। आप इसको सौ सालों तक रख सकते हैं, मतलब जब तक इसके अंदर लिक्विड नाइट्रोजन है आपका सीमन बिल्कुल सही रहेगा, उसमें किसी भी तरह का कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा।
तो किसान भाइयों, मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आपको तीन लीटर का छोटा सीमन टैंक या लिक्विड नाइट्रोजन टैंक लेना चाहिए। दोस्तों, इसमें खास बात यह है कि यह आपके बजट के हिसाब से है। अगर आप बड़ा कंटेनर लोगे तो उसका खर्चा भी ज़्यादा आएगा। दोस्तों, बात करते हैं कि इसमें आपको गैस कितने दिनों के बाद डालनी होती है। दोस्तों, इसमें आपको गैस पूरे चार दिनों के बाद डालनी होती है और इसमें आपको एक लीटर गैस का तीस रुपये से चालीस रुपये के बीच आपका खर्च आ सकता है। दोस्तों, ये टैंक आपके बजट में भी है और इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं होता। तो दोस्तों, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें एक अंदर जो है लिक्विड नाइट्रोजन होती है, जिसमें कि हम सीमेन स्ट्रॉ को बिल्कुल सेफ रख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इसके बारे में कुछ और जानकारी चाहिए तो आप comment में ज़रूर बताएं। वेटनरी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।